नमस्कार ताल्टो के स्पेशल एडिशन में आपके साथ मैं अदती यादी तो आपको जल्दी से बता देती हूँ पूरी खबर प्रधान मंत्री नरिंदर मोदी आप जानते ही हैं दो दिन के पशिमंगाल दौरे पर थे दीदी के गड़ में उन्होंने ममताब एनर्जी वे सरकार पर बड़ा रोप रखाया कोलकाता में प्रधान मंत्री नरिंदर मोदी ने ममता एनर्जी पर एक बड़ा हमला करते हुए ये कहा केंदर की योजनाओ को ममता दी दी इसलिए लागू नहीं करती क्योंकि उन्हें कट नहीं मिलता कमीशन नहीं आता अब सिंडिकेट के नहीं चलने के वज़े से केंदर की योजनाओ को रज्य सरकार लागू नहीं कर रही है तो क्या पश्यम बंगाल में इसका सीधा सीधा सा मतलब है 2021 में चुनाव होने हैं क्या पश्यम बंगाल में कट मनी पर लड़ी जाएगी 2021 की लड़ाई प्रदान मंत्री मोदी ने कहा कि मेरे दिल में हमेशा दर्द रहेगा और मैं चाहूंगा इश्वर से प्राफना करूंगा कि बंगाल के नीती निर्धारकों को सद गुद्धी दे सीधे तोर पर हमला ममता वेनरजी पर था तो कुल मिलाकर ताल्टोक के स्पेशल एडिशन के सवाल यही कि सबका साथ सबका विकास जो कि प्रदान मंत्री का मूल मंत्रो रहा है सबका साथ सबका विकास से क्या बंगाल में ममता को मात देगी बीजेपी ममता पर कटमनी वाले प्रहार से बंगाल में क्या खिलेगा कमर मोदी की योजनाओं से दीदी को एतरस क्यों है बंगाल में क्या 2021 की लड़ाई अब भरष्टा चार पलड़ी जाएगी मोदी विरोध में ममता क्या मुखे मंत्री की कर्टिसी मरियादा भूल गई अपको बता देती हương कई खास मेमान हमारे साथ हैं शौजिया इल्मी बीजेपी का पक्ष रखने के लिए हमारे साथ हैं हमारे साथ् प्रबीर विष्वास हैं टेमसी का पक्ष रखने के लिए शुबरान श्राय प्लिटिकल आनलिस्ट, कॉंग्रिस की आइडियोलोजी से इतिफाक रखते हैं, इमरान खान प्लिटिकल आनलिस्ट हैं, लेफ्ट की आइडियोलोजी से इतिफाक रखते हैं, आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है, very good evening, मेरा पहला सवाल, प्रबीर बीजेपी के सबसे बड़े नेता ने, विपक्ष की सबसे तेस्तरार नेता पर, जिस तरह से अटाक किया है, हमला किया है, कुल मिलाकर ये लड़ाई, जो प्रधान मंतरी की आज पिछ रही उनके भाशण में, साफ दिखा, राष्टवाद या नागरिक्ता ने, नागरिक् में कैसे डिफेंड करेंगी ममताब एनरजी प्राम मिनिस्टर के स्ट्रेट ड्राइब को? चुराओं में भी देखे है, जहां जिता हुआ सीड बीजेपी हार रही है, लगातार बीजेपी का जो समर्थक है, ओटी एमसी में लोट के आ रहे है, तो इसका मतलब नहीं है, ये जो ख्वाब देख रहे है, पदान मंतरी जी, ये उनका ख्वाब ही रह जाएगा, ये सप जैसे 19 लाख बंगालियों को असाम में बेघर कर दिया गया, वो बात लेके बंगाली इतने खौफ में है, इतने डर में है, ये प्रधान मंतरी आप इस बात गुमाने के लिए ये सब अनापसना बाते कर रहे हैं, आप बोल रहे हैं कि केंद्रे का प्रकल्प प्रकल्प जो आपने जनता की लड़ाई की बात की, जनता में दोनों पार्टियों की प्रेजिंस की बात की जरा एक बार फिर से वो लेकर आईए, एक बार फिर से लोगसबाचनाव की टैली लेकर आईए, दोजार उनीस, सर अप्रोक्सिमेटली 43% वोट मिला टी-मसी को और बीजेपी को 41% से जादा वोट पड़ा सा, 40% से जादा वोट पड़ा सा, वही बीजेपी जो 2014 में, sir, please let me finish, sir, I didn't interrupt you, I didn't interrupt you, sir, I'm just showing facts, listen to the facts, sir, आपके हिसाब से कितना वोट मिला था बीजेपी को? आप fact, बाद बयान नहीं कर रही हो, आप बयान जो कर रही हो, इस नहीं, sir, tell me how much vote did BJP get in 2019, sir, how much vote percentage, yeah, tell me fact, कितना मोट मिला था BJP को 2000 रोट निसने आपके हिसाब से, लोग सवाद चुनाओं का एस्पेक्ट और विधान सवाद चुनाओं का एस्पेक्ट एक नहीं होता कोई पुरा जवाब दीजिए नहीं सार पूझे आप मेरे फैक्स करेक्ट कर रहे थे सार प्लीज करेक्ट मी ने ने मैं आपको फैक्ट बता रहा हूं मौका तो दीजिए बीजेपी का लोग सवाद चुनाओं का मुद्दा लोग सवाद चुनाओं का एस्पेक्ट नहीं है यह ओपिनिया ने एक्स पेक्ट अलगता है एक राज़मी प्रमानी थो गया लोग सवाद चुनाओं का एक्स पेक्ट अलगता है यह जगा पे यह प्रमानी थो रहा है किप दट सैट उन दे स्क्रीन प्लीज 2019 में प्रवबिर बिश्वास मां फेक्ट की बात कर रहे हैं न मुझसे कितना था वोटिंग पिसिंटेश 2019 में अरे 2019 लोग सवाद चुनाओं के साथ बिदान सवाद चुनाओं मात एक करो आप मैं आप से एक सवाल पूछ रही हूँ सर आप मुझे उसका ऐनालिसिस ओफ़ कर रहे हैं सर दोनों चीजों में डिफ्रेंस है डोंट डू दाट आपके इसाब से बीजेपी को लोग सवाद चुनाओं में प्रवट पॉल हुआ है नहीं हुआ सवाद चुनाओं में पिजाथ यहार रही हार जगा सवाद चुनाओं में कितना वोट पड़ा था बीजेपी को 2019 में बस इतना मेरा सवाल है आप से अब भी तो याद नहीं है 42% का असपास होगा थैंक यू सर इट वोज मोर देन 40% आप मेरे फैक्ट जुरूस कर रहे थे मैंने जानबुच से आप से इस सवाल पूचा क्योंकि आप मुझे सुनने के लिए तैयार नहीं थे तथे के लिए आसे बीजेपी और टीमसी के बीज में से 15% का फासला था जी यह कह रहे है प्रधान मंत्री उन मुद्दों पर उन इश्यूस पर उन बातों पर मसलों पर नहीं बोले जो ममताब एनरजी टाइम टू टू टाइम उठाती रही है वो 30,000 करोड के ड्यू पेमिंट की बात कर रहे हैं सेंटर द्वारा वेस्ट बेंगॉल को वो 7,000 करोड की ग्रांट की बात कर रहे हैं साइकलोन बुलबुल के लिए आप जवाती जे वो कह रहे हैं आप गैर बीजेपी शासेत राज्यों के साथ तो दो चीज़े तो दो चीज़े में कहूंगी सबसे पहले तो जो भष्ष विपक्ष की तमाम पार्टियां हैं जब कुछ परोस नहीं पाती हैं बिचारी तो वो डर परोस्ती हैं और इसी डर के चलते उन ममता बैनर जी मसीहा बनकर जो जिर्म बातों को सामने रख रही हैं उनी के जो बयानात हैं बाहरियों को लेकर बंगला देशियों को लेकर वो खुदी ममता बैनर जी सुन ले तो प्रदीब जी अभी भागते फिरेंगे और दूसरी और सबसे जरूरी बात कि आप अपनी राजनीती के लिए पच्चिम बंगाल की जनता को ना सर्व भै में रख रही हैं जूड बोल लही हैं अपने को ये कॉंड़िक कर रही हैं बलकि जो सेंटर के तरफ से जो डिरेक्ट बैनेफिट ट्रांसफरज जो कैश ट्रांसफर्ज हैं वोसं पो ने नहीं किसान समान के लिए जो निधी के तौर पर प्वेसा है वो उनको देने दो आप लोगों के साथ अंयाया कर रही हैं मोदी की मुखालफत आप कीजिए ममता जी लेकिन आम जो बंगाली हमारा जो बाशिंदा है नागरे के आप उसके खिलाफ क्यों काम कर रही है यह सवाल जो पूछने वाला होता है मैं इसे मोदी जी की बात नहीं करूंगी मैं आम जनता की बात आप करूंगी जिनको जो मिल र सवाल था जो मेरा सवाल था उस पर आपने जवाब ने दिया प्रबीर बिस्वास मोदी विरोध में जनहित की कुर्बानी दे दी जाएगी मोदी विरोध में जो डारेक्ट बैनेफिक प्रांसफर सीदे जनता के हाथ में पैसा उसको इंप्लिमेंट नी किया जाएगा सब और और एक्सपर्ट्स तो ये भी कहते हैं क्योंकि मम्ता भ्रष्टाचार पर वीक विकट पर है वीक फुडिंग पर है इसलिए वो एनर्सी और सीए के माध्यम से इस पूरे मामने को डिरेल करना चाहती है मैं आपको आपका सवाल मैं आपी से पूछ रहा हूँ मोधी हीत में देश का एरपोर्ट बेचा जाता है क्या मोधी हीत में रेलवे के बेचा जाता है क्या कहां बेचा गया मोधी हीत में दो कड़ों लोगों का साल में नोक्री देने वाले थे वो नहीं देने वाले है क्या अरे भाई आप तच्छे गलत बता रहे हैं वह भी बंद करना चाहिए तब बेच दिया डाम क्या मतल्बल होना चाहिए था क्या कूछ सर्पैर की बाती क्यों कर रहे हैं चिए था क्या फ्राइवाट प्याज हम छोड़ना सकते हुआ प्राइवाटाइजेशन मतल्टा लगता है इतना सवाल कर दिया जवाब देने वाला है कौन हां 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 मोदी के हीत में हम दो दो करम आपके लिए पॉज देश पर गुड होते हैं अपने सेणाओ का रख्षा सके सार सुन लेजे आयुश्मान योजना किसान सम्मान निदी योजना स्मार्ट सेड़ी मिशन स्वचता वियान से जुड़ा हुआ सर्वे जवाब दीजे एसके उपर दीजे जिए इसान होती है कि अई आयुष्मान योजना जिसान सम्मान निदी योजना स्मार्ट सेड़ी मिशन स्वचता वियान सुड़ास सर्वे बताइए मुझे इन4 पर जवाब दीजे जल्दी सेसां तटी सेकंड़ और पैनलिस को लेकर आओंगे फेस्ट इबेट में प्लीस क्यों नहीं एक बार सवाल दुबार आओंगी तो आपसे सवाल का जवाब चाहूंगी आयुश्मान योजना किसान सम्मान ने योजना स्मार्ट से रेमिशन स्वचता अभियान से जुड़ा सर्वे दीदी ने क्यों बातनी शुब्रांश राएं बीजेपी वर्सेस टीमसी आप कहां है जनाब आली अधिती ऐसा है ना कि आज आज आपके कोस्टन के साथ में बड़ा इत्तफाक रखता हूं आपने कोस्टन अपना रेज किया था ताल्ठोक के स्पेसल में कि 2021 के बंगाल के अलेक्शन कट मनी वर्सेस करप्शन पे होगा या बीजेपी की नीतियों पे होगा कुछ इस तरह का आपका कोस्टन था तो मैं आज इस बात के लिए आपको बहुत बहुत बढ़ाई देता हूं भारतिये जनता पार्टी अब डूबता हुआ बैपार और जाती नौकरियों पे तो चुनाव लड़ेगी नहीं बट नेचुरल है अगर वहां टीमसी में पीछे हम सबने देखा है नेशनल टेलिवीजन पे कि कट मनी होता था और दीदी ने स्पेसल डैरेट किया था कि भाई कट मनी जिसके पास गया हो बाई बैका है बिल्कुल सही है लेकिन आपके एक दूसरी इंप 44 लाख मिस्कॉल मिला वह भी पता नहीं कैसे कैसे अथकंडे अपनाने पड़े और जो आपका तीसरा इंपोर्टेंट सवाल था आयुस्मान योजना की आप बात कर रही है बिल्कुल मैं मानता हूं कि आयुस्मान योजना लागू होनी चाहिए क्योंकि अगर ये आयुस्म कट मनी ममता में जी तक जाता है वो अपना नाम तो बूल रही है वापस करने के लिए कट मनी नीचे का वरकर लेके उपर तक पहुचाता है सुब्राज जी कट मनी ममता पेनर्जी तक जाता है अपना नाम वो कैसे भूल रही है ये वही ममता पेनर्जी है कहती है कि उनाइट नेशन से रिफरेंडम कराएंगे अरे जो उन게 अधिकार छेटर में नहीं आता है वो कैटियम लागू नहीं करेंगे अरे बड़ा छोटे की बातिर्शन नागरिकों के बारे में बात हो रही है ये बात हो रही है जंता की भलाई के मारे में जिसको आईश्मान भारत की उसका付 लाभ मिलना था जिसको अपने operation कराना है उसको उसका फाइदा मिलना था सुनिये तो सब्सक्राइब आपके पास आउगी साथ तो सबान कर आप सोच लिजे साथ बेंगॉल में बीजेपी वसे स्टीम सी कॉंग्रेस का क्या होगा क्या दीदी शैनम गच्छामी आपको करना है अगर बीजेपी से लड़ना है पैंगॉल में तो दीदी शैनम अच्छामी आपको करना है साथ आज नहीं तो कल आपका प्रिवर्दन होगा इम्रान खान जी इम्रान खान सर मुबारक हो आज आपको कम से कम लेफ्ट के प्रेशर में आकर दीदी आज कोलकाता पोर्ट ट्रस् देखे ये लेफ्ट और राइट का बात नहीं है ये जनता का मुद्ध हर है और जिस तरह से बंगाली नहीं पुरा देश जल रहा है देश एक अमने अबाल पर है जिस तरह से राजन्यतिक टिपणी हो रही ही कभी कहरे हैं इनर्सी लागू करेंगे कभी नहीं लागू करें यह खुदी डिसीजन नहीं ले पा रहे हैं और रही बात कि आज साजिया इल्मी जी हैं उनसे मेरा बहुत पुराना तालुकात है अंदोलन के समय से तो साजिया इल्मी जी आज बीजेपी के प्रवक्ता के इसाफ से पहले वो अपना रुख साफ करें कि जो हम मिनिस्ट्री के स्टैंड अलग है और हम मिनिस्ट्री का विबसाइट पर अलग स्टैंड कि NPR इस फॉर्स स्टेप ट्वार्स इनर्सी उस पे देश में जो गुम रहा हो गए लोग उनको साजिया इल्मी यह सपुष्ट करें कि NPR इनर्सी का फॉर्स टेप नहीं है यह साजिया इल्मी जीम पहले सुनीजें के औरिजिनल जो मेंबर्स थे कमिटी के वह कपिल सिब्बल थे लालू प्रसाद यादव थे यह वही सी यह है वही कमिटी है सिर्फ अमेंडमेंट के तौर पर दो हजार पन्वरा के बाद आए में लोगों को सारे चीज़ों को आप लागू किजेगा ओने जो किया है वो सारी चीजों को आप लागू किजेगा वेद वेली खिवाद एप्र सिद लेगी विघया फ्रान ओव झीह हमने की साध्याभी पर और ईसने लोगों किया है शक्तों आप लोगन या पuszक आक की जुंक्त के रहें है याजर्भ मेंश आफागा घोप ribbon प्रजाया करते हैं ना मुदा से बढ़ाइब कर आ रही हूँ जनहित की कुर्बानी दी जाएगी सियासत के लिए सब क्या सी ए ए ए नर्सी पर ये विरोध कट मनी से दिमाग डाइवर्ट करने की कोशिश है जनता का ध्यान डाइवर्ट करने की कोशिश है सब यह जो 18-22 का फ अधिती जी यह कट मनी शब्द पहले कहां से सुने ममताव जी के मुझे सुने न मुंटाव एनर्जी ऐसे सक्स है जो आप फिर नाम वापस करो है औरे आप फिर बिश्वें बोलने लगे अरे सब ब्रस्ताचार कर नहीं कुए आप नहीं नहीं आए नहीं आई पर नहीं लेक्षिंस की जो कैम्पेंट थी बीजेपी की उसके बाद वो बैक्फुट पर आई उन्होंने नेताओं से का कटमनी वापस करो लेकिन अपने कर्मी अपने लेता के खिलाप ऐसे बयान कर सकती है यह हिम्मत रखते हैं तो सब्सस्के बताये ना जो जन्हित की यौजना के लिए उसके त Darren करना हुए है इसमा 느Hoja युजना आप मात कर रहे हो वैसा सेम जोजना पस्ची मंगाल सरकार अल्ड़ेडी चला रही है वो दुबाला लागू करने का ज़रूरत ही नहीं है और स्वच भारत अभीजान में क्या हुआ कितना भारत स्वच हुआ वह हम देख चुके हैं गंगा सफाई अभीजान के लिए पर्सों में कलकत्ता में था आपकी स्वच्चता हुआ सारी दिख लई मुझे बेटी बचाओ बेटी बचाओ के नाम पे कितना पैसा अडवर्टेज्मेंट में खर्चुआ वो पुरा देजबासी देख चुके हैं अरे भाई पहले ये मुझे बताईये ना वर्सों में कलकत्ता में था लोगों का बैयान है कि कल BNGाल के हालत बद से बत्तर होती जा रही है वहां कहा रहे हैं कि ऐसे हालात हो गए हैं कि वो जिसे लगता है इस पूरी सियासी लड़ाई को पुरेसल चार के फंट पर वो ले गए है कुल मिलाकर प्रदार मंतरी सबका साथ सबका विकास को आठी बाते हैं कि विपक शेक जुट मैंने आपको कहा ना कि कॉंगरेस देश का भविश्य है सुनिए वक्त के साथ आपका भी रेपरिवर्तन होगा लेकिन दो बड़ी बाते हैं पहली बड़ी बाती है कि 370 कितना इंपोर्टेंट था ये लोगों ने स्विकारा लेकिन उनको पहले रोज़गार चाहिए और घारखंड ने आपको दिया विपक्ष किये जुक्ता को लेकर सवाल पूचा अब देश का पविश्चे बता रहें कि पश्चिम बंगाल में आने के दिन सुरू हो गए अभी जारखंड गये अब दिल्ली जाएगा फिर बिहार की बंगाल की हालत खराब है सेनाओं का जिस तरह सुनोंने कहा टीम सी से जो है आपने कहा सेनाओं का अपमान है कैलाज विजय बर्गिये जो है विजय पी के प्रवक्ता है नेता है वो हमारे IPS को धंकी देते हैं उससे जुड़ावा पूछ रही हूं आप किसी औरी लेवल पर डिबेट कर रहे है वह शुबरांश रहा है मेरा नाम अदिती है सब जस्टू करेक्ट यू आप सभी महमानों का बहुत-बहुत शुक्रिया आप सभी महमानों का बहुत-बहुत-ब ले गए हैं और मंताब एनरजी उस मुद्वे पर बैक फूट पर दिखाई दी हैं उसलिए हास से अब इस लडाई को आप उसी दिशा में आगे बढ़ते हैं चोड़ से ब्रेक्ट के लिए आप पर रुख रहें सभी महमानों को बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-